WELCOME To PRATAP CLASSES। दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 13 अक्टूबर 2023 और 13 अक्टूबर 2023 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं, आज उनका हम डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज अपने पढ़ेंगे कि भारतीयों को निकालने हेतु सरकार ने ऑपरेशन अजय शुरू किया है। 2022-23 के लिए रिफाइनरी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार का पुरस्कार किसे मिला और यूरो कप 2028 और 2032 के लिए मेजबान देशों की घोषणा की गई है, इनकी आज हम चर्चा करेंगे। डेली आपको निरंतर ये क्लास छह बजकर पंद्रह मिनट पर आपको मिलती रहेगी। जैसे आगे आगे धीरे धीरे सर्दी का मौसम आएगा तो अपने इस क्लास का टाइम 7 बजे कर देंगे। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे और जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल पर नहीं है तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास लगे बेल आइकन का घंटा दबाएं ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो स्टार्ट करें। सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। कौन सा देश हिंद महासागर में हिंद महासागर रिम एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालेगा? तो ये संभालेगा श्रीलंका। प्रो कबड्डी लीग नीलामी में किस देश के शादुलुई सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी चुने गए? तो ये चुने गए ईरान देश के। ध्यान रखना, कल मैंने ये विदेशी खिलाड़ी बताया है, तो ये विदेशी खिलाड़ी हैं ईरान देश के। किस देश की राष्ट्रपति सामिया हसन को जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ने डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया? तो ये किया है तंजानिया के राष्ट्रपति को। वार्षिक संयुक्त AHADR अभ्यास 2023 चक्रवात 2023 अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया? तो ये किया गया है गोवा के अंदर। बिहार की सरकार ने न्यायिक सेवाओं में EWS के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की? तो ये की है 10% की। हाल में भारत की शहरी बेरोजगारी दर 7.6% से घटकर अप्रैल जून 2023 के दौरान कितने प्रतिशत होगी? तो ये हो चुकी है 6.6%। किस केंद्रीय मंत्री ने भारत मंडपम में 26वीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी बैठक का उद्घाटन किया? ये किया है हरदीप सिंह पुरी ने। किस देश के प्रधानमंत्री ने 82 किलोमीटर लंबे पद्मा ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया? ये किया है बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना। किस देश के केल्विन किप्टन ने शिकागो मैराथन में पुरुषों का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा? तो ये है केन्या देश के। और किस देश की नौसेना ने अधिकारियों की उपयुक्तता का मूल्यांकन करने के लिए 360 डिग्री मूल्यांकन प्रणाली शुरू की? ये की है भारतीय नौसेना ने। तो ये थे कल के क्वेश्चनों का रिवाइज हमने कर लिया। इसकी पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर मिल चुकी है। और कल मैंने आपको पता है, कल शाम मैंने 3 बजे आपको ये पिछले 3 महीनों की एक करंट की क्लास दे दी है और इसके अंदर मैंने जुलाई, अगस्त और सितंबर 3 महीनों का करंट एक साथ मैंने रिवाइज करवा दिया है। और जिस भी विद्यार्थी ने ये क्लास कल नहीं देखी तो आज आप इस क्लास को बढ़िया तरीके से अध्ययन कर सकते हो, क्योंकि पिछले 3 महीने का करंट का जो सुपड़ा साफ मैंने इस क्लास के अंदर कर दिया है। और ये आरएस के अंदर जो आए हुए क्वेश्चन है ना, वो भी मैंने साथ इसमें ऐड कर दिए हैं। तो बढ़िया तरीके से इस क्लास का अध्ययन करें। बाकी आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज दी जा रही है, Delhi Police कांस्टेबल की, इसमें लगातार आपको टेस्ट दिए जा रहे हैं। अब तक इसके अंदर 10 टेस्ट सीरीज इसके अंदर डाले गए हैं। तो स्टार्ट करें आज की क्लास। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। पहला क्वेश्चन देखिए आज की क्लास का, यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप ने यूरो कप 2028 और 2032 के लिए किन मेजबान देशों की घोषणा की है? किसने? यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप ने। तो यूरो कप 2028 और 2032 के लिए किन मेजबान देशों की घोषणा की? तो याद रखना 2028 के लिए है इंग्लैंड, उत्तरी आयरलैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड और वेल्स। ये याद रखने आपको कि इंग्लैंड, उत्तरी आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, तो ये 2028 के लिए तो है मेजबान शहर, और 2032 के लिए है इटली और तुर्की। तो ये दो देश हैं 2032 के लिए मेजबान है, और 2028 के लिए है इंग्लैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स। तो ये याद रखना है। इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। किसके लिए? यूरो कप 2028 और 32 के लिए मेजबान देश है ये। किसके लिए? यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप ने घोषणा की है ये। देखो मुख्य तथ्य, यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप यूएफ यूएफा ने यूरो कप 2028 और 2032 के मेजबान की घोषणा कर दी। यूएफा ने स्विट्जरलैंड के न्योन में आधिकारिक घोषणा करते हुए बताया कि 2028 में इंग्लैंड, उत्तरी आयरलैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स मिलकर यूरो कप की मेजबानी करेंगे। तो ये करेंगे 2028 में, और वहीं 2032 में इटली व तुर्की संयुक्त रूप से इसके मेजबान होंगे। तो दोनों का मैंने बता दिया, 2028 में तो ये इतने देश करेंगे और 2032 में इटली और तुर्की संयुक्त रूप से इसकी मेजबानी करेंगे। अगला क्वेश्चन देखो, बासठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में मणिकांत ने 100 मीटर में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है, इनका संबंध किस राज्य से है? तो बासठवीं जो राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप है इसका आयोजन बेंगलुरु में किया जा रहा है। तो मणिकांत ने 100 मीटर के अंदर एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना दिया, इनका संबंध है कर्नाटक राज्य से। किस राज्य से है? कर्नाटक राज्य से इनका संबंध है। ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, ये है कर्नाटक के उडुपी शहर के। कहाँ के रहने वाले? कर्नाटक के उडुपी शहर के रहने वाले हैं मणिकांत, और इन्होंने 100 मीटर में एक नया नया रिकॉर्ड बनाया है। देखो, बासठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की बेंगलुरु में धमाकेदार शुरुआत हुई, क्योंकि सर्विसेज के मणिकांत होबलीधर ने सर्विसेज के हैं मणिकांत होबलीधर ने पुरुषों की 100 मीटर श्रेणी में एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़कर रिकॉर्ड बुक में अपना नाम दर्ज करा दिया है। ये 21 साल के मणिकांत तीसरी हिट यानी कि शुरुआती दौर में 10.23 सेकंड के समय के साथ शीर्ष पर रहे हैं। पहले का रिकॉर्ड था, एक पहले किसी ने बनाया था 10.26 सेकंड के अंदर, लेकिन इन्होंने बना दिया 10.23 सेकंड के अंदर इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है। ये शीर्ष स्थान पर है। मूल रूप से उडुपी कर्नाटक के रहने वाले भारत के सबसे तेज धावक बन चुके हैं। तो भारत के सबसे तेज धावक बन गए कौन है? मणिकांत होबलीधर।
अगला क्वेश्चन है, हाल में इजराइल से भारतीयों को निकालने हेतु सरकार ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? लगा लो इस क्वेश्चन को स्टार, क्योंकि जब जब आपको पता है किसी भी देश में यूक्रेन में फंसे हो चाहे कहीं भी फंसे हो, अपने भारत से वहां से भारतीयों को निकालने के लिए सरकार ऑपरेशन शुरू करती है। तो अभी आपको पता है इजराइल और हमास के बीच में काफी दिनों से जंग छिड़ी हुई है, तो इसके लिए उन्होंने इजराइल से भारतीयों को निकालने हेतु कौन सा ऑपरेशन शुरू किया, वो किया है ऑपरेशन अजय। कौन सा शुरू किया है? ये हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर हैं, इन्होंने घोषणा की है कि अपने भारतीयों को निकालने के लिए वहां पर ऑपरेशन अजय की शुरुआत की गई है। और मैं आपके लिए आज या कल हो सकता है एक या दो दिनों के अंदर में जितने भी ऑपरेशन शुरू किए गए ना अलग अलग देशों के द्वारा, वो आपके लिए मैं अलग से क्लास लेकर आने वाला हूं। हो सकता है आज लेकर आऊं, हो सकता है कल कल तक आपके लिए क्लास मिल जाएगी। देखो मुख्य तथ्य, इजराइल और हमास के बीच जारी भीषण जंग के बीच भारत अपने नागरिकों की सुरक्षित वतन वापसी के लिए अभियान शुरू करने जा रहा है। भारत ने इजराइल में रहे भारतीयों की देश वापसी के लिए ऑपरेशन अजय शुरू करने की घोषणा की है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्विटर पर यह जानकारी करते हुए कहा कि इजराइल से भारत आने को इच्छुक लोगों के लिए ऑपरेशन अजय लॉन्च कर रहे हैं। तो ऑपरेशन अजय के द्वारा वहां पर इजराइल से भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने स्वायत्त संस्था मेरा युवा भारत के गठन को मंजूरी दी है, इसकी इसको कब लॉन्च किया जाएगा? तो केंद्र सरकार के द्वारा जो स्वायत्त स्वायत्त संस्था है मेरा युवा भारत, इसके गठन को मंजूरी दे दी और इसको लॉन्च कब दिया कब किया जाएगा? इसको लॉन्च किया जाएगा 31 अक्टूबर 2023 को। ये हमारे तस्वीर के अंदर आप देख सकते हैं, ये हमारे खेल और जो प्रसारण मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर की तस्वीर, उन्होंने ये घोषणा की है कि मेरा युवा भारत, इन्होंने सरकार ने गठन इनके गठन को मंजूरी दे दी और इसकी शुरुआत की जाएगी 31 अक्टूबर 2023 को। देखो मुख्य तथ्य, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्वायत्त इकाई मेरा युवा भारत यानी कि माई भारत की स्थापना को मंजूरी दे दी, जो युवाओं के विकास और युवा नीति नीति विकास के लिए प्रौद्योगिकी आधारित प्रणाली के रूप में काम करेगी। तो ये युवा नीति को बढ़ावा देगी, उसमें प्रौद्योगिक आधारित प्रणाली के रूप में ये काम करेगी। मेरा युवा भारत एमआई भारत 31 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रीय एकता दिवस पर लॉन्च किया जाएगा। तो 31 अक्टूबर 2023 जब राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाएगा उसी पर यह लॉन्च किया जाएगा और इसके अंदर 15 से 29 वर्ष के आयु वर्ग के युवाओं को लाभान्वित ये करेगा। किसके लिए ये 15 से लेकर 29 वर्ष के आयु वर्ग के युवा है युवा है जितने भी, उनको ये लाभ मिलेगा।
नेक्स्ट है 2023 के लिए 360 one health Hurun India rich list के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन चुके हैं? तो 2023 के लिए अभी ताजा रिपोर्ट आ चुकी है, 360 one health one wealth Hurun India rich list के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए मुकेश अंबानी। और मुकेश अंबानी ने गौतम अडानी को पीछे छोड़ते हुए भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बन चुके हैं। कौन है? मुकेश अंबानी। देखो 2023 के लिए 360 one health Hurun India rich list के अनुसार रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन है मुकेश अंबानी। अडानी समूह के गौतम अडानी को पीछे छोड़ते हुए सबसे अमीर भारतीय खिताब का हासिल कर चुके हैं। तो मुकेश अंबानी ने अडानी समूह के गौतम अडानी को पीछे छोड़ दिया और सबसे टॉप पर बन गए। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन है मुकेश अंबानी की संपत्ति दो फीसदी की मामूली बढ़ोतरी हुई है और ये आठ पॉइंट जीरो आठ लाख करोड़ रुपए पर है पहुंच चुकी है। तो याद रखना बढ़िया तरीके से। और जो मैंने ऑप्शन में बताया ना आपको, देखो ऑप्शन में मुकेश अंबानी है एक नंबर पे, गौतम अडानी है दो नंबर पे और साइरस पूनावाला है इसके अंदर तीन नंबर पे और शिव नाडर है चार नंबर पे। ये क्रम आपको याद रखना है। इसके अंदर ये सबसे अमीर व्यक्तियों का कमर है, क्रम है ये। मुकेश अंबानी एक नंबर पे, गौतम अडानी दो नंबर पे, साइरस पूनावाला तीन पे और शिव नाडर चार नंबर पे है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कौन बन चुके हैं? तो ये तो आपको बताने की जरूरत नहीं, आप वर्ल्ड कप वैसे देखते होंगे, पुरुष जो है विद्यार्थी लोग हैं वो तो देखते होंगे वर्ल्ड कप अभी चल रहा है आपको पता है। तो सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कौन बन गए? तो ये बन चुके हैं रोहित शर्मा। कौन बन गए? रोहित शर्मा बन चुके हैं। देखो विश्व कप में सौ रन पूरे करने के बाद में उन्होंने आप, आपको पता है कल परसों अफगानिस्तान के खिलाफ शतक सौ रन भी पूरे किए, शतक भी लगाया था। रोहित शर्मा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में सबसे अधिक छक्के लगाने वाले वेस्टइंडीज के दिग्गज क्रिस गेल को पीछे छोड़ते हुए एक रिकॉर्ड बनाया और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पांच सौ तिरपन छक्कों के रिकॉर्ड को पीछे तोड़ दिया है उन्होंने, यानी कि पीछे तोड़ दिया है। पांच सौ चौपन इन्होंने छक्के लगाए, पहले लगे हुए थे पांच सौ तिरपन, लेकिन अब इन्होंने पांच सौ चौपन छक्के लगा दिए हैं। अब ये भी पॉइंट याद रखना है, भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने अपने वनडे करियर का इकतीसवां शतक लगाया है और भारत को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में अफगानिस्तान के खिलाफ विश्व कप 2023 के मुकाबले में विशाल जीत मिली थी। तो इकतीसवां उन्होंने शतक भी लगा दिया है। पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम का अनावरण किया है? पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य के अंदर ए हेल्प कार्यक्रम का अनावरण किया? ये किया है झारखंड के अंदर। किस राज्य में किया है? तो झारखंड राज्य के अंदर उन्होंने क्या है ए हेल्प कार्यक्रम का अनावरण किया है। देखो पशुपालन और डेयरी विभाग भारत सरकार ने हाल ही में झारखंड राज्य में ए हेल्प पशुधन और उत्पादन के स्वास्थ्य, पशुधन उत्पादन के स्वास्थ्य और विस्तार के लिए मान्यता प्राप्त एजेंट कार्यक्रम का अनावरण किया।
ए हेल्प कार्यक्रम महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से एक अभूतपूर्व पहल शुरू की गई है। तो याद रखना कहां पर है, झारखंड के अंदर। नेक्स्ट है, किस लिमिटेड ने दूसरे वर्ष 2022-23 के लिए रिफाइनरी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार हासिल किया है? और ये किया है option number B MRPL। Option number B किसने किया है? एमआरपीएल ने क्या है, ये लिमिटेड है, उसने दूसरे वर्ष के लिए 2022-23 के लिए रिफाइनरी के अंदर सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार है हासिल किया है। देखो Mangalore Mangalore refinery and petrochemicals limited है इसका पूरा नाम, एमआरपीएल का, ने एक बार फिर वर्ष 2022-23 के लिए प्रतिष्ठित बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी पुरस्कार है इन्होंने जीता, जो 26वीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी मीट 2023 में केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा दिया गया था। यानी कि कल मैंने बताया था ना कि 26वीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी बैठक हुई थी, उद्घाटन किया हरदीप सिंह पुरी ने, उसी के अंदर क्या है Mangalore refinery and petrochemicals limited ने क्या है बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी पुरस्कार है जीता है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है? किस राज्य ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया? ये किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने। ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ हैं और इधर हैं गंगा डॉल्फिन और इसको क्या है राज्य जलीय जीव है घोषित किया है। देखो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गंगा डॉल्फिन को राज्य का जलीय जीव घोषित करते हुए इसे राज्य का जलीय जीव घोषित कर दिया है। उत्तर प्रदेश में गंगे डॉल्फिन की अनुमानित आबादी है वर्तमान में लगभग है 2000। कितनी है? 2000 वर्तमान में इनकी आबादी है और इसके उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने इसे जलीय जीव घोषित किया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने युवा उत्तराखंड मोबाइल एप्लीकेशन और प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने युवा उत्तराखंड मोबाइल एप्लीकेशन है और प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया? तो ये उत्तराखंड से नाम से पता चल रहा है किसने, उत्तराखंड के सीएम ने लॉन्च किया है। कौन सा? उत्तराखंड मोबाइल एप्लीकेशन है और प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया है। देखो उत्तराखंड की राज्य सरकार ने युवा उत्तराखंड मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करके अपने युवाओं को सशक्त बनाने की दिशा में मोबाइल ऐप लॉन्च किया। मुख्यमंत्री ने युवा उत्तराखंड मोबाइल एप्लीकेशन के अलावा प्रयाग पोर्टल का भी उद्घाटन किया और यह पोर्टल नौकरी की जानकारी प्रदान करने के लिए समर्पित है। तो याद रखना, सीधा ही पूछा जा सकता है कि प्रयाग पोर्टल का जो उद्घाटन किसने किया, तो उत्तराखंड के सीएम ने लॉन्च किया। और ये पोर्टल है ना, ये सरकारी नौकरी की जानकारी प्रदान करने के लिए समर्पित है। अब आपको याद रखना है A M F I A M F I के नए चेयरमैन बन गए, यानी कि association of mutual funds in India A M I ने हाल ही में बोर्ड की बैठक के दौरान H D F C asset management के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ है नवनीत मुनीत को चेयरमैन के रूप में चुना है। तो ये नवनीत मुनीत है, ये क्या अब association of mutual funds India के हाल में चेयरमैन है बन चुके हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है।
पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, या आप टेलीग्राम पे PRATAP CLASSES सर्च करोगे, कोई लिंक आता है, कोई सूचना आती है, कोई पीडीएफ वगैरह सब आपको टेलीग्राम पर सूचित किया जाता है। पिछले वीडियो क्वेश्चन क्या था, हाल ही में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया क्लाउडिया गोल्डिन को। बहुत सारे विद्यार्थियों ने शानदार तरीके से जवाब दिए, उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। बढ़िया तरीके से आपको निरंतर मेरी क्लास लगातार पूरी मेहनत के साथ मैं कर रहा हूं और आपको लगातार मेहनत के साथ मैं क्लास आपको दे रहा हूं। अब देखो क्वेश्चन फॉर यू, हाल में यूरोप का पहला पुनः प्रयोज्य रॉकेट म्यूरा वन किस देश में, किस देश ने लॉन्च किया? स्पेन, इजराइल, फिलीपींस, अमेरिका। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो जाते जाते सारे विद्यार्थी वीडियो को लाइक शेयर करते रहना। इसके अलावा हमारे Rajasthan police कांस्टेबल के ऑनलाइन टेस्ट दी जा रही है आपको सौ रुपए के अंदर, पूरा शेड्यूल माध्यम आपको टेस्ट दिए जा रहे हैं। तो बढ़िया तरीके से अध्ययन करते रहना और जब तक एग्जाम नहीं होगा ना तब तक आपके लिए टेस्ट आपको धीरे धीरे मिलते रहेंगे। तो बढ़िया तरीके से आप निरंतर बस अध्ययन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।